तो आज मैं आपके साथ बादाम के हलवे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो बहुत ही ख़ास है। इसमें मैंने khaskhas का भी इस्तेमाल किया है। दोनों ही चीज़ें सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। ये शरीर को गर्मी के साथ साथ ताकत भी देती हैं। इसे बनाना बहुत आसान है। आप इसे बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। बच्चों को सुबह शाम दो दो चम्मच खिलाएंगे, उनके दिमाग कंप्यूटर की तरह चलने लगेंगे दोस्तों। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अंजू, मेरे cooking channel Anju's kitchen Dhaba में आपका स्वागत करती हूँ।
तो इसके लिए मैंने यहाँ पर देख रहे हैं आप, चाय का कप है, इसी कप से एक कप बादाम लिया है इसे, और एक चौथाई कप उसी कप से khaskhas, जिसे पोस्ता दाना बोलते हैं, पानी डालकर इन दोनों को मैं भिगो दूंगी। आप इसे ओवरनाइट या कम से कम छः से सात घंटे के लिए भिगो दें। इस तरीके से दोनों भीग जाएंगे, है ना। फिर इसका जो बादाम का छिलका है उसे इस तरीके से हम सारा छिलका सारे बादाम का निकाल कर हटा लेंगे। इसे आप जो है ना ओवरनाइट भिगो दें या फिर छः से सात घंटे के लिए आप इसे भिगो दें, ये ईज़िली इसका छिलका बाहर निकल आता है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से सारा बादाम हमें छील लेना है। ये देखिए मैंने सारा बादाम छील कर ली, जो है मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब इसी में मैं khaskhas डाल दूंगी। एक साथ सारे बादाम नहीं आएंगे तो मैं थोड़ा khaskhas जो है khaskhas सारा ले लिया है मैंने और बादाम डाल दे रही हूँ, और बचे हुए बादाम मैं बाद में जो है ना पीस लूँगी। ये देखिए पानी डालकर थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं, फिर पीसें, फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं, तो थोड़ी सी थोड़ा टाइम लगता है पीसने में। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए हमें इसे पीसना पड़ता है, क्योंकि khaskhas है जो चिकना होता है तो थोड़ी सी जो है ना पानी डाल डाल कर हमें थोड़ा थोड़ा करके इसे पीसना पड़ता है। तो एक ही बार में पानी ना डालें। और इस तरीके से मैंने बचे हुए बादाम को भी पीस लिया है। ये देखिए सारा बादाम और khaskhas पीस कर मैंने तैयार कर लिया। अब जिस कप से मैंने सारा कुछ मेजरमेंट किया था उसी कप से मैं एक कप भर कर घी ले रही हूँ, ठीक है। तो उसी कप से, एक ही कप से या कटोरी जो भी आप मेज़रमेंट के लिए यूज़ कर रहे हैं उसी का इस्तेमाल सभी चीज़ों को मेज़रमेंट करने के लिए करें। अब घी में जो है अपना पिसा हुआ बादाम और khaskhas डाल देना है। फ्लेम मीडियम रखें और इसे लगातार चलाते हुए हमें अच्छे से भुनना है। आपको देखकर ये लग रहा होगा कि इसमें कितना ज़्यादा घी है, पर आपको ऐसा लग रहा है, अभी देखना आप, ये सारा घी जो है ना ये बादाम सोख लेगा। तो जब आप इसको भुनना शुरू करेंगे तो धीरे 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 करके ये जो बादाम है ये सारे घी को सोख लेगा और फिर ये घी बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा, बिल्कुल पता नहीं पड़ेगा। तो ये halwa जो है ना दोस्तों बहुत फ़ायदेमंद होता है, बहुत सेहतमंद, मतलब आप जो है ना बड़ों को, बच्चों को, सभी को दे सकते हैं। और खाने में तो इसका स्वाद लाजवाब होता ही है, लेकिन बच्चों के दिमाग के लिए ये बहुत अच्छा होता है। मतलब आप इसको बनाकर स्टोर करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। अभी सर्दियाँ हैं तो चार पाँच दिन तो वैसे भी ख़राब नहीं होंगी और अगर आप फ्रिज में रख देते हैं तो ये पंद्रह दिन तक बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। और दो दो चम्मच सुबह शाम बच्चों को हल्का गुनगुना करके और खाने के लिए दें। बच्चों के दिमाग के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये halwa. तो इस हलवे को ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही रिच है, बहुत स्वादिष्ट है और इसे बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। हाँ, लेकिन इसे बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। ये इसे भुनने का प्रोसेस जो है थोड़ा सा लंबा होता है क्योंकि इसे अच्छे से भुनना है। आप देख रहे हैं अभी काफ़ी लिक्विड दिख रहा है, इसका सारा पानी जो है भुनते भुनते बिल्कुल सूख जाएगा। तो इस, इस कार्य में थोड़ा सा इसको टाइम लगता है। जब हम लोग भुनेंगे तो मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे तो इसे भुनते भुनते जो है इसका पानी पूरा सूखने में, इसे भुनने में लगभग आप मान लो कि 40 से 45 मिनट आराम से लगते हैं, है ना। उसके बाद फिर जो है इसमें हम जब दूध और चीनी ऐड करेंगे तो फिर पकने में ये कम से कम 15 से 20 मिनट, तो लगभग एक घंटा तो लगता है इस हलवे को बनाने में। लेकिन जब बनकर तैयार होता है तो ये halwa खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट लगता है। तो बनाने में भले समय लगे लेकिन खाने में और सेहत में दोनों के लिए परफेक्ट लगेगा आपको। तो देख सकते हैं भुनते भुनते हमारा halwa काफ़ी इसका पानी सूख चुका है और इस तरीके से ये धीरे धीरे ड्राई होना शुरू हो जाएगा। ये भुरभुरा सा होना, होने लगेगा, इसका पानी ख़त्म हो जाएगा, कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा। तो आपको समझ में खुद ही आने लगेगा कि बादाम बहुत अच्छे से भुन गया है। बादाम से एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी और इसका कच्चापन बिल्कुल निकल जाएगा। इस तरीके से ये भुनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा तो आपको वो दिखाई देने लगेगा। अभी देखिए ये भुन करके बिल्कुल रेडी होने को है। एक दरदरा सापन आ गया है इसमें, सूखा हो गया है ये। इसे अच्छे से भुनना बहुत ज़रूरी है ताकि हलवे में एक बहुत अच्छा सा जो हमें स्वाद चाहिए ना वो भुनने पर ही आएगा। अगर बादाम में कच्चापन रहेगा तो वो स्वाद हमें नहीं मिल पाएगा। तो इसे भुनना बहुत ज़रूरी है, अच्छे से भुनना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए बादाम हमारा भुन चुका है, देख रहे हैं कितना घी था, लग रहा था बहुत घी है पर सारा घी इसने जो है एब्जॉर्ब कर लिया है। तो इस तरीके से हमें इसे भुन करके अच्छे से रेडी करना है। ये देखिए बादाम हमारा भुन चुका है। जिस कप से मैंने सब कुछ मेज़रमेंट किया था उसी कप से एक कप दूध मैंने डाला है। अब उसी कप से मुझे, मैं एक कप चीनी डाल रही हूँ।
अब इसको चलाते हुए हमें पूरा सूखा होने तक पकाना है। ये बिल्कुल जो है ना, ये लग रहा है कि बहुत लिक्विड है, तो ये बिल्कुल अच्छे से सूख जाएगा, तब तक हम इसे चला चला कर पकाते रहेंगे। तो इसमें लगभग पंद्रह से बीस मिनट आपको लग जाएंगे। तो ओवरऑल पूरा halwa बनाने में लगभग एक घंटे का समय लगता है, लेकिन जब halwa बनता है तो फिर खाकर भी मज़ा आ जाता है, इतना स्वादिष्ट halwa बनता है। तो आप बादाम का और khaskhas ऑप्शनल है, अगर आप नहीं मिलाना चाहते हैं तो उसके बगैर भी आप बना सकते हैं, तो सिर्फ आप बादाम से भी बना सकते हैं। तो लेकिन ये halwa एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों। देख रहे हैं, बस ऐसा टेक्सचर जब इसका आ जाएगा तो समझिए हमारा halwa बिल्कुल रेडी है। ये बिल्कुल पानी सू-, इसका दूध जो है सब कुछ सूख चुका है और ये बिल्कुल रेडी है। आप इसे स्टोर करके या फिर तुरंत गर्मा-गर्म भी खा सकते हैं। और अगर बच्चों के लिए बना करके रखना चाहें तो आराम से रखें और बच्चों को दो-दो चम्मच सुबह शाम दें और देखिए उनका दिमाग के विकास में ये बहुत ही हेल्पफुल होता है, बहुत अच्छा होता है। तो इस तरीके से आप इसको तुरंत भी बना कर खा सकते हैं और स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो इस तरीके से बहुत स्वादिष्ट halwa हमारा बनकर तैयार हो जाएगा, जो खाने में स्वादिष्ट और सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। तो आप इस हलवे को ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपका halwa कैसा बना है और मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें।